150 फीट ऊपर तक उछलते चले गए लोग, एक किलोमीटर तक छर्रों की तरह लग रहे थे पत्थर और ईंटें। मौत ऐसे बरस रही थी कि मानो हम किसी जंग के मैदान में खड़े हों। पूरा का पूरा आसमान गुंजायमान हो गया काले काले धुएँ से और मौत के मंजर से दहल गया पूरा जिला। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ इस समय मध्य प्रदेश में और मध्य प्रदेश के Harda ज़िले से एक बहुत ही दर्दनाक खबर निकल कर के सामने आ रही है और बहुत सालों के बाद ऐसी खबर निकल कर के सामने आई है। हम आपको बताते चले दोस्तों कि उन्नीस सौ चौरासी के दिसंबर में भोपाल गैस कांड हुआ था मध्य प्रदेश में, जिसको हमने, जिसका पूरा का पूरा मंजर हम लोगों की आंखों के सामने आज भी दिखाई देता है, क्योंकि उस समय हम लगभग भोपाल के पास थे और लोगों के लगातार मरने का मंजर, लोगों के अंधे होने का मंजर, लोगों को कहीं से भी किसी भी प्रकार की सहायता न मिलने का मंजर हमने अपनी आंखों से उन्नीस सौ चौरासी में देखा है दोस्तों, भोपाल गैस त्रासदी में जो भोपाल का गैस कांड हुआ था। उसके बारे में आप बहुत अच्छे से जानते होंगे। लेकिन मंगलवार की सुबह यानी कि 6 जनवरी की सुबह के लगभग ग्यारह बजकर के बीस मिनट मध्य प्रदेश के Harda जिले के लिए एक बहुत बड़ा काल बन के आए। एक खेत के बीच में बनी हुई अवैध फैक्ट्री, जो कि पटाखों की फैक्ट्री थी, वहाँ से ग्यारह बजकर बीस मिनट पर पहला बहुत ज़ोरदार धमाका हुआ और उस धमाके के बाद अभी लोग कुछ समझ पाते, उसके बाद ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट पर दूसरा धमाका हुआ और उसके बाद धमाके पर धमाके पर धमाके और लोग, लोगों की चीख पुकार, आसपास के लोगों को सिर्फ धुआं और धुआं दिखाई दे रहा था, आग की लपटें दिखाई दे रही थी, चीख पुकार सुनाई दे रही थी, लेकिन और कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। दोस्तों, हम आपको पूरा, पूरी स्टोरी बताते चले कि इस पूरी कहानी में, इस पूरे न्यूज़ में अपने आप में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको कि आप देखना चाहेंगे, जिनको कि आप बहुत ध्यान से सुनना चाहेंगे, क्योंकि इस पूरे के पूरे हादसे का असर हमारे देश पर हुआ है। यहाँ तक कि पीएम भी चिंतित है और पीएम ने अपनी तरफ से दो-दो लाख रुपए की घोषणा की है मृतकों के लिए। राज्य सरकार ने चार-चार लाख रुपए की घोषणा की है, एनजीटी ने भी कुछ किया है। तो ये सारी चीज़ें हम आपको बताते हैं विस्तार से, क्योंकि इसके लिए इन सारी चीज़ों को जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप लगातार वीडियो में बने रहें। 6 फरवरी को जब ये विस्फोट हुए, तो ये विस्फोट क्यों हुए ये हम आपको बताते चले दोस्तों कि Harda एक ज़िला है मध्य प्रदेश में, जहाँ पर कि एक इलाके में एक व्यक्ति ने, जिसका नाम राजेश अग्रवाल बताया जा रहा है, और उसके भाई जो है वो सोमेश अग्रवाल बताए जा रहे हैं। तो ऐसे और कुछ सुपरवाइजर और कुछ और भी कर्मचारी वहाँ पर थे। ऐसे लोगों ने तीन हज़ार रुपये किराए पर कृषि की ज़मीन को, ध्यान दीजिएगा मेरी बात पर, कृषि की ज़मीन को किराए पर लिया और वहाँ पर पटाखों को रखने के लिए लाइसेंस बनवाया और पटाखों को रखने के लिए एक गोदाम का निर्माण कराना चालू कर दिया। लाइसेंस में जितना भी उसको सुविधा प्राप्त थी उससे ज़्यादा उसने वहाँ पर बारूद का भंडारण किया और वहीं पर उसने बिना किसी अनुमति के मैन्युफैक्चरिंग का भी काम चालू कर दिया, यानी कि पटाखे बनाने का काम चालू कर दिया। यहाँ पर विशेष बात हम आपको बताते चले दोस्तों कि पूरे देश में मिट्टी के बर्तन में बनने वाला जो अनार होता है, पटाखा जो होता है अनार, वो और सुतली बम की सप्लाई पूरे देश में इसी के प्लांट से होती थी, जिसकी वजह से 11 लोगों की मौत अभी तक बताई जा रही है, लेकिन वहाँ पर उपस्थिति 400 लोगों की थी। अब कितने लोग और भी मौत के गाल में जा सकते हैं ये अभी तो समय के गर्भ में है। हालांकि रेस्क्यू ऑपरेशंस वहाँ पर चलाए जा रहे हैं, एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें वहाँ पर लगातार लगी हुई हैं। और हम आपको एक और ख़ास बात बताते चले दोस्तों कि जब ये धमाके हो रहे थे तो वहाँ पर धमाकों के बीच में एनडीआरएफ और एसडीआरएफ ने भी अपने हाथ खड़े कर दिए थे, क्योंकि उनकी भी मजबूरी थी, वो चाह करके भी कुछ नहीं कर सकते थे, क्योंकि इतने ज़्यादा बारूद में विस्फोट वहाँ पर हो रहे थे कि कोई भी जीवित व्यक्ति वहाँ तक जाने का साहस नहीं कर सकता। और इस बात को एनडीआरएफ और एसडीआरएफ स्वीकारा भी है कि स्थिति ऐसी है कि हमको मालूम है कि वहाँ पर लोग फंसे हुए हैं, लेकिन हम वहाँ पर किसी तरीके का कोई रेस्क्यू ऑपरेशन नहीं चला सकते जब तक कि ये पटाखों की आवाज़ ख़त्म नहीं हो जाती है, धमाकों की आवाज़ ख़त्म नहीं हो जाती। आपको बताते चले दोस्तों कि 100 दमकल यानी कि 100 मशीनें फायर ब्रिगेड की जो गाड़ियां थी देर रात तक वहां पर पहुंची भोपाल और इंदौर और आसपास के ज़िलों से, और लगातार पानी 10 घंटे तक गिराती रहीं। उसके बावजूद भी वो मंजर समाप्त नहीं हुआ, लगातार धुआं निकलता रहा। और ये मध्य प्रदेश के इतिहास में पहली बार हुआ कि 11 जिलों की लगभग 140 एम्बुलेंस ने एक साथ ऑपरेशन चालू किया लोगों को बचाने का। और आपको बताते चलें दोस्तों कि वहाँ पर जेसीबी मशीन से जब धुआं कम हुआ तो जेसीबी मशीन से वहाँ का मलबा हटाया जा रहा था, तो उस मलबे से बार-बार विस्फोट हो रहे थे, तो जेसीबी मशीन को भी कई बार बंद करना पड़ा, ऑपरेशन बंद करना पड़ा। तो इस तरीके से जो घटना हुई है उसमें लगभग एक से डेढ़ किलोमीटर दूर जाती हुई जो मोटरसाइकिलें थी वो ज़मीन की कंपन की वजह से, ये धमाके की कंपन की वजह से जो लोग जहाँ थे वहीं पर गिर गए। हादसा कितना गंभीर होगा इसका अंदाज़ा आप बहुत अच्छे से लगा सकते हैं। दोस्तों, किसी की यदि बॉडी कहीं और पड़ी थी तो उसका हाथ कट करके कहीं और पड़ा हुआ था, शरीर का कोई अंग कट करके कहीं और पड़ा हुआ था, यानी कुल मिलाकर के मौत का बड़ा ही खौफनाक मंजर वहाँ पर देखने को मिला। अब दोस्तों यहाँ पर अब ये जो घटना हुई है, इस पूरे घटना में सोचने का एक विषय है, और विषय ये है कि 2015 में स्थापित हुई उस अवैध फैक्ट्री का संचालन आज तक यानी कि 2024 तक होता रहा।
सरकारें आती रहीं और सरकारें जाती रहीं, लेकिन फैक्ट्री का संचालन बंद नहीं हुआ। यहाँ पे हम आपको एक और घटना बताना चाहेंगे दोस्तों कि 2015 में जब ये अवैध फैक्ट्री चालू हुई थी तो उस समय भी दो लोगों की वहाँ विस्फोट से मौत हुई थी। उस समय की तत्कालीन एसडीएम ने, जिनका नाम श्रुति अग्रवाल बताया जा रहा है, इन्होंने अपने कलेक्टर को, अपने डीएम को इस बात की रिपोर्ट दी थी कि इस पर स्टे लगाया जाए या इसको बंद किया जाए या इस पर डिसीजन लिया जाए कि किस तरीके से इस फैक्ट्री को बंद किया जा सकता है। अब दोस्तों हम आपको यहाँ पर एक बात बताते चलें कि सरकारें आती रहीं जाती रहीं, लेकिन इस तरीके की फैक्ट्री वहाँ पर चलती रही। ये कैसे संभव है कि सरकार को इस बात का संज्ञान नहीं था कि किसी कृषि भूमि पर कोई कैसे विस्फोटकों का जमावड़ा कर सकता है या फिर किस तरीके से जो है वहाँ पर पटाखे बना सकता है, बिना परमिशन के बना सकता है, बिना लाइसेंस के बना सकता है। और लाइसेंस की जितनी, यदि लाइसेंस लिया भी है तो जितनी क्षमता का लाइसेंस लिया उससे कई गुना क्षमता के पटाखे वहाँ पर बना रहा है। एक और ख़ास बात निकल करके सामने आई है इस पूरी घटना में कि अभी भी वहाँ पर बिना जले हुए कुछ बारूद के पटाखे वहाँ पर सूख रहे हैं, जो कि थोड़ी दूरी पर है। एक बात आपको और बताते चलें दोस्तों कि यहाँ पर नेताओं ने अपना इलू इलू का खेल चालू रखा हुआ है। यानी कि कांग्रेस के नेता आरोप लगा रहे हैं कि भाजपा के नेताओं के संरक्षण में वो फैक्ट्री चल रही थी और भाजपा के नेता आरोप लगा रहे हैं कि कांग्रेस के नेताओं के संरक्षण में वो फैक्ट्री चल रही थी। देश में कितनी भी बड़ी घटना हो जाए, बहुत बड़े दुर्भाग्य की बात है कि कोई भी नेता या कोई भी पार्टी उस पर राजनीति करने से नहीं चूकती, ये हमारे देश का सबसे बड़ा दुर्भाग्य है। इस पूरी घटनाक्रम को जो लोग आंखों से देखे होंगे दोस्तों, उनके आंखों में नींद नहीं होगी, क्योंकि इस तरीके के खौफनाक मंजर ईश्वर न करे हम लोगों के आंख के सामने कभी आए। लेकिन इस तरीके के मंजर देखने के बावजूद भी यदि हमारे नेतागण इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर आरोप और प्रत्यारोप का दौर चला रहे हैं तो मरने वाले को आप पंद्रह लाख नहीं बीस लाख रुपए भी दे दें तो इस समस्या का कोई हल नहीं है। दोस्तों, कैसी लगी मध्य प्रदेश से हमारी ये रिपोर्ट, हमें ज़रूर बताइएगा। मैं हूं हरिओम श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel UniqueNews1, और यदि आप मुझे फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप देख रहे हैं UniqueNews1। बहुत बहुत धन्यवाद।